क्या हुआ जब दग्रेट खली के हाथ हो एक रैसलर की मौत हो गई दोस्तो आप लोग दग्रेट खली यानि दिलिप सिंग राणा को तो जानते ही हो गई दोस्तो इन्होंने भारत का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है और WWE में बहुती बड़े बड़े रैसलरों को हराया है क्या आप लोग जानते हो जब दग्रेट खली करियर की शुरुआत की थी तब उनके हाथ हो एक रैसलर की मौत हो गई और खली को काफी जादा बदनामी का सामना करना पड़ा लोग इने कातिल समझने लगे थे और बहुती गलत नजरों से इने देखने लगे थे कोई भी रैसलर इनके साथ मैच खेलने से डरता था दुस्तों यह बात तब की है जब खली को APW में प्रोफेशनल रैसलिंग लड़ने का मौका मिला और साल 2000 में यह बहुती बड़ी रैसलिंग कमपनी हुआ करती थी साल 2001 में खली एक रैसलर दब्रेंड ओंके साथ मैच खेल रहे थे तब खली के हाथों इनकी मौत हो गई यह वक्त उनके जीवन का बहुती बुरा वक्त था इस हाथसे के बाद खली को बहुती जादा बदनामी का सामना करना पड़ा और कोई भी बड़ा रैसलर खली के साथ मैच खेलना नहीं चाहता था उन्हें कोई भी मैच के लिए खेलाने के लिए ओफर नहीं कर रहा था तो भी खली ने हार नहीं मानी वह चाइना और जापान में होने वाली रैसलिंग लीग में खेलने लगे थे इस हाथसे के कुछ समय बात पता लगा कि दब ब्रेंड ओन रैसलिंग के लिए फिट नहीं थे जब उन्हें खली के साथ मैच खेला था और उन्हें डॉक्टरों ने भी उन्हें रैसलिंग करने से मना किया था पर फिर भी एपी डबलू के प्रेशर के कारण उन्होंने खली के साथ मैच खेला जिसमें उनकी मौत हो गई इस बात के सामने आने के बाद लोगों को पता चल गया कि इसमें खली की कोई भी गलती नहीं थी फिर उसके बाद खली अपने करियर में बहुती आगे बढ़ते चले गया और उन्हें बड़े बड़े रैसलरों को हराया और आज खली को उनकी रैसलिंग की वज़े से पुरी दुनिया जानती है दोस्तों आप लोग के वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना